आज हमारी टीम पतेकर साब के गाम ध्यानू मजरा पहुंची है जहां सरवजी सिंग की भैंसिया 20 किलोगराम रिजाना के हिसाब से दूद निकालती है सच्चाई को जानने के लिए देखते हैं शाम के समय का दूद दोहन बाद में तौल होगी इस दौरान हम आपको इस भैंसिया के बारे में बताना चाहेंगे कि सरवजी सिंग के पुत्र साब सिंग ने इसका नाम लडो रखा है लडो की उमर सवा तीन साल की है ये साथ फर्वरी 2018 को पहली बार भी आई है पहरी बार इसने पटी पंजाबी में कहें तो कट्टी को जनब दिया है लडो ने सरवजीत को उमीद है कि आगे चलकर 23-24 किलोर जाना के साथ से दूद निकालेगी अधर दूद दूद शुरू हो चुका है दूद दूद के पास चाहत तॉल होगी तब देखेंगे कि शाम के दूद में कितना दूद निकाला है लडो में बारे में फिशेज जानकारी मिली है अकसर देखा जाता है कोई भी भेसिया अपनी माँ से कम दूद निकालती है लेकिन लडो के मामले में ऐसा नहीं है इसकी माने 18 किलो दूद निकाला था जब कि लाटो ने बीश क्रों से भी अधिक दूद निकालकर इनाम जीता है सर्वजी से कहते हैं कि समय के अभाव में लाड़ो का रख रखाव बढ़िया नहीं हो पा रहा है क्योंकि उसके ओपर और भी बहुत सारी जुम्मेदारियां हैं गाव में सुसाइटी के काम को देखते हैं चालिस से कटकी खेती है इसके लावा और भी बहुत काम है तो देखते हैं कि कितना दूद निकाला लाड़ो ने शाम की सुदोहन के समय है भार तोलक बता रहा है कि नौ किलो नौ सौ क्राम दूद निकाला है लाड़ो ने और सुबह के समय निश्चे रूप से कुछ न अधिक रहता है जो कुल मिलाकर 20 किलो से भी अधिक दूद निकालती है लाड़ो कि अधिक दूद निकालती है